कि नमस्कार आप देख रहा हैं इंडिया पॉर नियूद जिर्म का परताफास मैं हूँ आपके साथ सुरेंद रावोद इस वक्त की ख़बर आ रही है बारबांकी जन्पतimiento सोत्लिधा आथिर कब तुटेगी पारबांकी बिजनी विवाद की कुम्ब करेड़ी नीत बारबांकी जन्पत के तक्ताशि गामस नहीं घाठचत्रों विजनी विवाद के अधिकारी किसी भड़ी ध्ता तो अंजान देने में धात लगा कर पैठे हैं प्राथ जानकारी के अंसार भिकास खंद पूरेड पंचायत नियामत पुरका है जहां पर एक साल से जरजर फोल आधे पर से तूटा हुआ है और 11,000 बोल्टेज की येच्टी लाइन भी चल रही है आपको पताते चलें की जरजर फोल प्रा आते जाते हैं विद्याले और कुछ ग्रामिडोता मकान भी उसी जगह पर बना हुआ है जो हादसे को दावत दे रहा है और कभी भी आपदा आने पर जरजर फोल चूट कर गिर सकता है किसी मासूल की जान जा सकती है ग्रामिडोता आरोफ है कि जिमनेदार अधिकारियों से बार बार सिकात करने के बाउजूद नहीं बदला गया जरजर फोल बिजली विभात के अधिकारी कुम्बकरणी नीद में मस्त है नहीं है इनने किसी का डर नो तो है कानून का ठोप आखिर कभ चूतेगी इनकी कुम्बकरणी नीद जब कोई इंसान भगवान को हो जाएग त्यारा बारवान की से इंडिया पॉर्ण न्यूज के लिए दिरिप कुमार की रिपोर्ट नाव है आपका? अर्विन कमार रिपोर्णी नाम है जा कौन सा गाव हो जूज कॉन सी है? क्या दिकत है आपको? अप़कत यह है कि हमारा घर सामिय पर रहा है इधर बिद्याले है और यह झो पूटा हुआ है और कंद इस सिकायत भी किया गया लेकिन कोई भी जिभाक का लि प्रभान से भी बताया था और वहां भी शिकायत किया तो जो है कोई इसको बेखने आ रहा है ना बदलवाने आ रहा है यहां बच्चे पढ़ते हैं यहां हमारे बच्चे भरके रहते हैं अगर ज़रा से कोई भी अवाँ चलती है तूड़ जाया तो कौई जुन में दार्वत अच्छा तर यह कभसे तूटा हुआ है लगभभ यह लगभभभ यह देःध दो साल से फिका है अच्छया मतलब आव शिकायत करने के बावजूद कोई कारवाई नहीं हुए जी आभ जी हां कोई क्याल करता है इधर आता है देखके इसे वह चला जाता है और इधर से रास कर दो कर दो